ओम वंदे गौ मातरम। मित्रों, yah Khao swasth raho perfect diet plan से प्रभा आप सबका स्वागत करती है। मित्रों, आज हम एक और औषधि के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसे हम अपने घर में लगा सकते हैं। मैंने तो अपने घर में लगा रखी है और बड़ी सरलता से बहुत जल्दी फैलती है ये औषधि ऐसी है, पर कुछ लोग इसे नहीं लगाते, उनको लगता है कि इस औषधि से घर में झगड़ा होता है क्योंकि इसमें कांटेनुमा आकृति होती है, तो लोगों को लगता है ये घर में झगड़ा करवाती है, इसलिए लोग घर में लगाते नहीं है। पर मित्रों, मैं एक बात और बता दूं, यदि आप में आपसी आपसी सामंजस्य बहुत अच्छा है, अच्छा सामंजस्य आप बिठाते हैं तो कोई औषधि आपके घर को नुकसान नहीं कर सकती। पर हाँ, जब मैं इसके आपको फायदे बताऊंगी, बाल सफेद होने से लेकर बाल झड़ने तक से लेकर एड़ी तक के यानी कि जोड़ों के दर्द में भी सब काम करता है। तो मित्रों, ये इतनी अच्छी औषधि तो आप इसे घर में अवश्य लगाना चाहिए ताकि आप इसका प्रयोग कर सकें। तो मित्रों, आज हम आपको ग्वारपठा, एलोवेरा या कहीं घृत कुमारी, कोरफड़, मराठी में कोरफड़ कहते हैं, बाकी भाषाओं का मुझे जानकारी नहीं, आप गूगल कर सकते हैं, पता चल जाएगा इसको कैसे सेवन करना है, इसके लाभ क्या है, इसके क्या नुकसान है, अति सेवन करने से क्या नुकसान हो जाते हैं और किनको सेवन नहीं करना चाहिए और कैसे सेवन नहीं करना चाहिए, हम सारी जानकारी आपको विस्तार से देंगे ताकि आपको पूरी जानकारी हो, ताकि आप सेवन में कोई गलती ना करें, कोई भूल ना करें और इसके पूरे लाभ आपको मिलें। क्योंकि हमारा एक ही मकसद होता है कि आप पूरे लाभ लें, उसके कोई दुष्परिणाम आपको ना झेलने पड़े। तो सबसे पहले इसके नाम के बारे में थोड़ी चर्चा कर लें कि इसमें कौन से रस है और क्या क्या ये काम करता है, सब आप, आपको विस्तार से बताएंगे। मित्रों, इसका जो नाम एक बड़ा प्यारा नाम है जिसको हम आयुर्वेद की भाषा में घृत कुमारी कहते हैं। अब घृत कुमारी का मैं आपको पूरा अर्थ बता दूं तो आपको स्पष्ट हो जाएगा। मित्रों, ये शरीर में हमारे जब जाता है ना, ये घी का काम करता है, यानी कि जो लोग घी नहीं खा पाते वो घृत कुमारी का सेवन करेंगे तो उससे उनको पूरा लाभ मिलेगा। लेकिन इसमें घी के नुकसान नहीं होते हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं, घी में नुकसान क्या होता है, जो कफ के पेशेंट होते हैं घी खा लें तो उनको कफ बढ़ जाता है, पर इसके सेवन से कफ का शमन होता है, तो कफ बढ़ता नहीं, शमन होता है, इसलिए इसको कफ के पेशेंट भी सेवन कर सकते हैं, पर सावधानी के साथ, वो हम आपको बताएंगे। अच्छा, उसके अलावा इसका दूसरा शब्द आता है कुमारी। कुमारी का मतलब क्या होता है, वो कुमारी लड़की बन जाता है ऐसा नहीं है, वो युवा रखता है। मतलब इसके सेवन से आपके शरीर में इतनी शुद्धियां रहती, इतना साफ रहता है, इतना स्वस्थ रहता है कि आप सदा युवा बने रहते हैं। तो इसके नाम का सीधा सा अर्थ घृत कुमारी का। तो चलिए अब हम इसके रस की बात कर लेते हैं। मित्रों, ये जो है, जैसा कि आप इसको देख रहे हैं, इसका रंग ऊपर से हरा है और इसके अंदर पानी जैसा चिपचिपा लिसलिसा गूदा निकलता है। अभी मैं हाथ नहीं लगाऊंगी, उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी जिसमें आपको इसका घी या तेल कैसे बनाए वो विधि बताऊंगी। वो बहुत काम करता है, बहुत अच्छा काम करता है, वो भी मैं आपको अलग से बताऊंगी। और इसके कुछ और प्रयोग अलग से मैं आपको दूसरे वीडियो में बताऊंगी, वो हमारे दूसरे चैनल पे आपको मिलेगा, उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो मित्रों, ये जो गूदा है, ये जो पदार्थ है, ये जो औषधि है मित्रों, इसका जो रस है ये कड़वा होता है। हम हिंदी में उसको कड़वा कहते हैं, पर यदि हम साहित्य ये आयुर्वेद की भाषा में उसको कहें तो उसको तिक्त कहा जाता है। तिक्त यानी कि नीम करेला जैसा, उसको आयुर्वेद की भाषा में तिक्त कहा जाता है, और उसे सीधी भाषा में हम कड़वा कहते हैं। तो मैं दोनों इसलिए बता रही हूँ स्पष्ट रहे ताकि आप कभी आयुर्वेद का कुछ पढ़े तो आपको भ्रम ना हो जाए, तो ये आपको जानकारी होनी चाहिए। और मित्रों ये उष्ण होता है, यानी कि इसकी जो प्रकृति है ना वो गर्म होती है, इसलिए इसमें कफनाशक गुण होते हैं। और ये जो गर्म होता है इसलिए इसमें विरेचन होता है। विरेचन यानी कि ये पेट साफ करने वाली होती है, औषधि होती है। अच्छा, और आपको बता दूं इसमें बारह विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, अमीनो एसिड होता है, बहुत सारे खनिज लवण होते हैं, जिससे बहुत सारा पोषण हमारे शरीर को देता है, पर सही मात्रा में सही तरीके से सेवन करने पर। तो हम बाद में देखते हैं, पहले हम इसके लाभ देख लेते हैं, क्योंकि जब तक लाभ पता नहीं चलते ना तो मैं बहुत सी चीजों में इंटरेस्ट आता ही नहीं करने में कि आगे क्या सुना, जब इसके फायदे नहीं तो हम इसको सुन के क्या करेंगे। सबसे पहले पेट की गांठ की बात करते हैं मित्रों। यदि पेट में कहीं आपको गांठ हो गई है, कैसी भी गांठ है, तो आप क्या करिए, एलोवेरा का गूदा निकाल लीजिए, उसको पेट की गांठ के ऊपर बांध दीजिए, किसी कपड़े के सहारे से बांध दीजिए। और आप दस से बीस ग्राम, ये आपकी उम्र आपकी सहन शक्ति पर निर्भर करता है, दस ग्राम भी ले सकते हैं। दस ग्राम आप कितना हजम कर पाते हैं, क्योंकि यदि आपको ज्यादा दस्त होते तो आप कम मात्रा में लेंगे, और यदि आपका पेट जल्दी साफ नहीं होता है तो आप बीस ग्राम तक भी ले सकते हैं, पर बीस ग्राम से आपको ज्यादा एक बार में प्रयोग नहीं करना है। आप सुबह शाम खाली पेट इसका सेवन करेंगे और साथ ही गांठ के ऊपर बांध देंगे तो आपकी जो गांठ है वो भी निकल जाएगी, पेट की जो गांठ है वो भी निकल जाएगी, पेट की गर्मी से आपको आराम मिल जाएगा और साथ ही आपकी जो पेट है, जो आंतें हैं, वो आपकी नरम और एकदम मुलायम हो जाएंगी। यदि पीलिया हो गया है तो पीलिया में पांच से पंद्रह ग्राम एलोवेरा का रस ले लें और उसमें आप थोड़ा स्वाद अनुसार मिर्ची मिला लें, बहुत ज्यादा ना मिलाएं। इसको पीने से शरीर में ठंडक आती है, पेट की जलन में भी आराम मिलता है और साथ ही आंखों में जो पीलापन होता है, चमड़ी पे जो पीलापन आ जाता है, उसमें भी काफी राहत मिलती है। तो और लीवर के लिए भी अच्छा होता है, तो इसका आप पीलिया में सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा लीवर के लिए बहुत अच्छी औषधि इससे बनती है। दो भाग आप इसका एलोवेरा का जूस ले लें और उसमें एक भाग शहद मिला दें। अब मित्रों इसको तोल के नहीं लेना है, आप एक बर्तन में लेंगे, जैसे दो भाग इतना होता है तो इतना आपने ने उसमें, ये बर्तन है माना कि, तो दो भाग इतना होता है तो इसमें इतना आपने एलोवेरा ले लिया और ऊपर आपने उसमें क्या शहद डाल दिया और ऊपर बर्नी थोड़ी खाली रखनी है, एक चीनी मिट्टी के बर्तन में आप रख लीजिए दो भाग एलोवेरा एक भाग शहद मिलाकर इसको चीनी मिट्टी के बर्तन में भर दीजिए और इसको हफ्ते भर धूप में रखिए। मित्रों वैसे शहद धूप में नहीं रखा जाता, पर यहाँ हम एक औषधि बना रहे तो वो उसका बनाने का तरीका इसलिए यहाँ रखने में दिक्कत नहीं है। और हफ्ते भर आप उसे धूप में रखेंगे, उसके बाद मुंह बंद करके रखना है, मुंह खोल के नहीं रखना है, मुंह बंद करके रखिए। और उसके बाद उसको क्या करना है, हफ्ते भर बाद इसको छान लीजिए। ये आपकी लीवर के लिए एक रामबाण औषधि तैयार है। ये लीवर को ठंडा भी करती है, मतलब हमारे रक्त की गर्मी को भी शांत करती है, पेट को भी ठंडा करता है। और इसको आप सुबह शाम दस से बीस ग्राम, वही मात्रा यदि दस्त हो जाए तो दस ग्राम के से ही पर्याप्त हो जाएगा, और उससे भी कम में दस्त हो रहे हैं तो उससे कम कर दीजिए, क्योंकि आपको सेवन करना तो आपको पता चले जब आप सेवन करेंगे तब कि आप कितनी मात्रा में हजम कर पा रहे हैं। ये मैं बार बार अब नहीं बोलूंगी, आपको समझ में आना चाहिए कि भाई औषधि कितनी सेवन की जाती है, क्योंकि आपको जितना लाभ करे उस हिसाब से आपको औषधि सेवन करना होता है। यदि आपके बाल झड़ते हैं, बाल टूटते हैं, क्योंकि बाल झड़ना अलग विषय है, टूटना अलग विषय है। टूटना मतलब झड़ते वो जड़ से झड़ते हैं और टूटते हैं ना वो बीच बीच में से टूटते हैं, थोड़े छोटे छोटे टूटते हैं, और साथ ही बाल जल्दी सफेद हो रहे हैं, तो आप एलोवेरा का जूस जो जो जेल है, जेल कहेंगे मतलब जो निकालते हैं रस, वो आप बालों में लगा सकते हैं और साथ में दस से बीस ग्राम वही सेवन करेंगे तो इससे आपके बालों को काला होने में भी सहायता मिलती है, साथ ही झड़ने बंद हो जाते हैं जैसा कि मैंने कहा। और उसके अलावा मित्रों बालों में हो गया, उसके बाद आंखों में यदि जलन हो, लालिमा हो और आंखें दुख रही हो, दर्द हो रहा हो, कैसा भी दर्द आंखों में, तो आप क्या करिए, एलोवेरा को जो है ना उसका जो गूदा है वो ऐसे निकाल लीजिए और उसको आंखों पे ऐसे लगा दीजिए, ऐसे लग के लगा दीजिए और ऐसे थोड़ी देर आराम करिए। इससे आपकी आंखों की जलन, लालिमा सब शांत हो जाएगा और बहुत जल्दी शांत हो जाता है। और यदि आपको खुजली जैसी समस्या भी हो रही है आंखों में, तो उसमें हल्की सी नाम मात्र की थोड़ी सी हल्दी एक चुटकी भर डाल दीजिए, उसके मिक्स करके आप उसको लगाइए, इससे आपको काफी जल्दी आंखों में आराम मिलता है। कहीं बड़ा फोड़ा हो जाता है, पकता नहीं है, फूटता नहीं है, पकने में समय लगा रहा है, तो उसके लिए आप क्या करिए, एलोवेरा का गूदा ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा हरड़ का चूर्ण, थोड़ा सा सज्जी क्षार आती है, सज्जी क्षार, उसको मिला लीजिए। और इसको मिलाने के बाद आपको क्या करना है, उसको फोड़े पर बांध देना है। दो तीन बार करिए, दो तीन दिन करेंगे तो फोटा फोड़ा जो है आपका जल्दी पक जाएगा और वो फूट जाएगा। ये फोड़ा जब फूट जाए तो दर्द जल्दी निकल जाता है और आराम आ जाता है। वैसे मित्रों यदि आपको जोड़ों में गांठें बन रही है, जैसे गठिया रोग होता है ना, तो ये जोड़ों में गांठें बन जाती हैं, हाथ पैर में, शरीर में कहीं भी गांठें बन जाती हैं, तो आप क्या करिए, एलोवेरा का जो ऊपर का जो छिलका है ना उसको निकाल लीजिए और उसके बाद उसमें हल्दी लगा दीजिए, हल्दी थोड़ा लगा के, और उसको क्या करिए, जहां गांठें हो रही ना उस पर लपेट के बांध दीजिए। यदि आप उसको बांध देंगे तो आपकी गांठें वहां से बैठने लग जाती हैं। पर मित्रों इसमें यदि आप, हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक स्वास्थ्य नियम प्लेलिस्ट देंगे, यदि आप स्वास्थ्य नियम का पूरा पालन साथ में करते हैं तो आपको जो भी आप प्रयोग करेंगे ना वो बहुत जल्दी परिणाम देंगे, और यदि उसका प्रयोग नहीं करते हैं तो ये प्रयोग खाली थोड़ा थोड़ा काम करते हैं, इनको समय लग जाता है। इसलिए स्वास्थ्य नियम का पूरा पालन करेंगे तो जल्दी समाधान होता है, तो आप वो कर लीजिए। और मित्रों कभी कभी किसी के घुटने में ऐसी जगह पर बहुत दर्द होता है, पर ये जो मैं आप प्रयोग जो बताने जा रही हूँ ये मेरी माँ ने बहुत अच्छे से किया है, उनको बहुत जल्दी फायदा होता है। पर हाँ, इसमें थोड़ा सा दर्द भी झेलना पड़ता है। दर्द क्या होता है मित्रों इसमें, इसको कैसे करना होता है, एलोवेरा का जो गूदा जो है ना ये उसको बीच से काट लीजिए, बीच से फाड़ लीजिए, अलग करिए मत करिए कोई फर्क नहीं पड़ता। उसके बाद आपको क्या करना है, उसमें थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा सरसों का तेल लगा लीजिए और उसके बाद उसको आपको गर्म करना है।
गरम कितना करना है आपको, जलने जितना गरम नहीं करना है। आप गरम कैसे करेंगे, आप इसको ऐसे यही हिस्सा रखेंगे नीचे और ऊपर का गरम हो जाता है। उसके बाद जहां घुटने में आपको पीड़ा है, जहां भी घुटने में दर्द है, सूजन है, उसके ऊपर इसको बांध दीजिए। बांध के ऊपर से कपड़े से, पट्टे से अच्छे से बांध दीजिए। ये आपके घुटने के दर्द को, आपके घुटने की सूजन को खींच के ये एक ही बार में बहुत अच्छा काम करता है। क्योंकि मेरी माँ ने जो प्रयोग किया, अक्सर उन्होंने बताया, उन्होंने उनको उनकी बहन ने बताया था, मतलब मेरे नाना भी ये काम करते थे, वो वैद्य थे, तो वो सब चीजें बताते थे, तो उस तरह से मैं आपको बता रही हूँ। पर हाँ, इसका प्रयोग करने से किसी किसी को छाले आ जाते हैं तो दर्द भी होता है, तो छाले आ जाएंगे, पर आपका मेन चल दर्द चला जाता है, वो छाले फफोले जैसे पड़ जाते हैं, मेरी माँ बताती है। तो यदि आप उससे डरें तो ना करें ये प्रयोग। और हाँ, यदि आपको लगता है कि भी गर्म करना ऊपर गैस पे वो है, वैसे नहीं हो रहा है, तो आप एक काम करिए, इसको बांध दीजिए और बांधने के बाद ऊपर से कोई तवा वगैरह आप गर्म कर दीजिए, उसके ऊपर से कपड़े से भी आप इस पर सेंक करेंगे तो वो भी अच्छा काम करता है, बहुत अच्छा काम करता है। पर हाँ, इसमें एक दर्द और सहने के लिए आपको तैयार रहना पड़ता है, पर ये सबके साथ नहीं होता है, किसी किसी के साथ होता है। तो आप क्या है मैं नहीं कह सकती। किसी भी प्रकार का दर्द हो, चोट हो, सूजन आ गई हो, तो आप क्या करिए, एलोवेरा का गूदा ले लीजिए, उसमें अफीम के पत्ते, जहां अफीम होती है अफीम के पत्ते आसानी से मिल जाते हैं, अफीम के पत्ते ले लीजिए और हल्दी थोड़ी सी ले लीजिए, इसको मिक्स करके आप उस चोट की जगह पे लगा देंगे, सूजन या चोट जो मोच आई है वहां लगा देंगे, तो ये बहुत जल्दी उस दर्द को हर लेता है, सूजन को खत्म कर देता है। और मित्रों, किसी को यदि गैंग्रीन हो जाता है, गैंग्रीन एक ऐसा रोग है जिसमें घाव जल्दी भरते नहीं है, नहीं भरते हैं, कई बार अंग काटना पड़ जाता है वहां से जहां गैंग्रीन हो जाता है। तो आप क्या करिए, विशेषकर डायबिटीज वालों को ध्यान रखना होता है, उनको बहुत जल्दी समस्या हो जाती है। तो गैंग्रीन यदि आपको हो जाता है तो आप क्या करिए, इसका एलोवेरा का जो जेल है, जूस है, वो निकाल लीजिए, रस निकाल लीजिए और उसके बाद उसमें आपको थोड़ा सा ये हल्दी मिलानी है। पर ध्यान रहे मित्रों, आपको जो हम हल्दी का प्रयोग बता रहे हैं ना, हल्दी आप ये ध्यान रखें कि या तो घर की पिसी हुई हो या आप हल्दी पत्थर पे घिस के भी यूज कर सकते हैं। पत्थर वो चंदन घिसने वाला जो पत्थर आता है ना, उस पर हल्दी घिसेंगे एलोवेरा के जूस के साथ, वो भी उसमें मिक्स हो जाएगी और बहुत अच्छा काम करती है। तो उस तरह से आप इसको प्रयोग कर सकते हैं, वो बहुत जल्दी आपको असर देगा। तो मित्रों आप क्या करिए, उस तरह से हल्दी यूज करिए, पर हाँ, हल्दी विश्वास पात्र होनी चाहिए, वरना हल्दी जो है कई बार बहुत नुकसान कर जाती है, क्योंकि उसमें कलर होता है, आर्टिफिशियल होती है, तो आपको नुकसान कर जाएगी। तो हल्दी बहुत संभाल के प्रयोग करें। तो मित्रों ये आपको बहुत गैंग्रीन हो तो आप क्या करिए, आप एलोवेरा के जेल में, ये एलोवेरा के जूस में हल्दी मिलाइए और थोड़ा उसमें गोमूत्र मिला के उसको थोड़ा पका दीजिए। हल्का जब वो पक जाएगा तो उसके बाद उसको गैंग्रीन के घाव पे बांधेंगे तो बहुत जल्दी काम करता है। और यदि आपको मिल जाए तो एक और पत्ता होता है जिसे हम विधारा कहते हैं, आयुर्वेद औषधि है, विधारा का पत्ता है, विधारा की जड़ी बूटी भी आपको पंसारी की दुकान पे मिल जाएगी, लकड़ी सी ले आइए, उसको साथ में पाउडर ले आए तो पाउडर मिल जाएगा, वो ले आइए, उसको इसमें मिला के लगाएंगे, उससे बहुत जल्दी घाव भरते हैं। विधारा, एलोवेरा और हल्दी, ये घाव भरने में अक्सर है मित्रों बहुत जल्दी काम करता है, तो आप इसका प्रयोग करिए, घाव बहुत जल्दी भरता है।
और वैसे ही कभी जल जाते हैं तो जली हुई त्वचा पर यदि आप एलोवेरा तुरंत लगा देते हैं तो छाले नहीं पड़ते, क्योंकि वो गर्म हो, ठंडा होता है ना, वो वैसे ठंडक देता है, पानी जैसा होता है, तो वो ठंडक के कारण छाले नहीं पड़ते और जलना जल्दी शांत हो जाता है। और कभी किसी को रेडिएशन से कोई समस्या हो जाती है, रेडिएशन से घाव हो जाते हैं, तो उसमें भी आप यदि एलोवेरा का प्रयोग करते हैं, ऐसे प्रयोग करते हैं तो बहुत जल्दी आराम मिलता है। और मित्रों कभी कभी क्या होता है ना, महिलाओं को एक समस्या हो जाती है, स्तन में कुछ मार वगैरह लग जाने से गांठ जैसा हो जाता है, दर्द होता है, सूजन होती है। तो आप क्या करिए कि एलोवेरा का जो जड़ आती है ना, जड़ ले लीजिए। यदि आप घर में लगाएंगे तो आपको जड़ मिलने में समस्या नहीं आएगी। जड़ ले लीजिए, उसको आप पीस लीजिए, उसमें हरड़ का चूर्ण आपको साथ में मिलाना है और इसका लेप आप स्तन पर करेंगे तो इससे आपकी सूजन, आपकी जो दर्द हो रहा है उसमें बहुत जल्दी आराम हो जाता है। ये बहुत अच्छा काम करता है। और यदि इसे हम कॉस्मेटिक के रूप में यूज करें मित्रों, तो कॉस्मेटिक भी बहुत अच्छा है, क्योंकि इससे ब्यूटी क्रीम भी बहुत सारी बनती है, जैसा कि आप मार्केट में जानते हैं। ये सनस्क्रीन का काम करता है, ये सनबर्न में भी बहुत अच्छा है। यदि सनबर्न हो जाए तो उसके ऊपर इसको लगा लेंगे तो ये आपके दाग नहीं पड़ने देता और दाग धब्बों को भी मिटाने में बहुत अच्छा काम करता है। अब किसी किसी को एलोवेरा जो रस है इसको लगाने में समस्या होती है कि बोलते हैं हमें खुजली होती है। वो खुजली क्यों होती है वो भी मैं आपको बताऊं, क्योंकि जब वो पीला पीला पदार्थ जो होता है ना इसमें, जब इसको आप काटते तो इसमें यहाँ से पीला पीला पदार्थ जो टपकता है उसको टपकने नहीं देंगे तो खुजली होती है। और किसी की रूखी त्वचा है उसमें भी थोड़ी समस्या होती है, तो आप उसमें थोड़ा सा दो तीन बूंद बादाम रोगन डाल लेंगे तो आप इसको स्किन पे पूरी बॉडी में लगा सकते हैं। ऐसा करने से आपकी त्वचा में एक नया निखार भी आता है, ये एंटी एजिंग भी है और साथ ही आपकी त्वचा को निखरा और खिला खिला और आपकी त्वचा के मूल रंग को बनाए रखने में, यानी कि आपको जिसे कहते हैं निखरी त्वचा लाने में। मित्रों मूल रंग किसे कहते हैं? गोरा होना जरूरी नहीं है, पर आपकी त्वचा में निखार होना जरूरी है। दोनों में अंतर है। आपका जो भी रंग है, पर यदि आपकी त्वचा खिली खिली निखरी निखरी होती है ना, तो आपकी सुंदरता अलग ही झलकती है। ये आपको समझ में आएगा, क्योंकि आपने देखिए ब्लैक ब्यूटी भी कम नहीं होती है। बहुत सारी सुंदर स्त्रियां, काली स्त्रियां क्या पुरुष भी काले हों गोरे हों उससे फर्क नहीं पड़ता, पर हाँ, चेहरे की जो छवि होती है, आभा होती है, वो अलग ही होती है, तो उसमें ये बहुत अच्छा काम करता है। अब मित्रों यदि किसी को पायरिया हो गया, दांतों की समस्या, मसूड़ों की समस्या, तो क्या करना है आपको, इसको मुंह में, इसका जो गूदा है उसको मुंह में लेके आपको मसूड़ों की मालिश करनी है। उंगली से इसकी मसूड़ों की मालिश करेंगे तो इससे आपके दांतों की सभी समस्याओं के, मुख दुर्गंध की समस्या का, यानी कि मुंह की जो भी समस्या है उसमें आपको बहुत जल्दी आराम मिलता है। वैसे यदि आपके कान में कान में कुछ समस्या आ रही है, सुनाई नहीं दे रहा, कुछ हो रहा है, कुछ दर्द हो रहा है, तो इसके दो दो बूंद रस गर्म करेंगे। गर्म कैसे करना होता है, गर्म करके ऐसे रख दीजिए गैस पे, तो थोड़ा गर्म हो जाएगा, उसमें से दो बूंद रस आप कान में टपका दीजिए और दो दो तीन तीन बूंद रस आप नाक में भी टपका सकते हैं। वैसे तो स्वास्थ्य नियम यदि पालन करेंगे तो नाक में बादाम रोगन आपको डालना है, तो उससे बहुत जल्दी काम होता है, पर साथ में ये भी करेंगे तो आपको अच्छा और जल्दी आराम मिलता है। ये इसके बहुत अच्छे गुण हैं।
इसके अलावा डायबिटीज हो जाए किसी को, नपुंसकता होती है यानी कि बच्चे नहीं हो रहे हैं, धातु कमजोर है, वीर्य कमजोर है, तो उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है। फोड़ी फुंसी हो जाती हैं और कहा कब्ज हो जाए, पेट साफ नहीं हो रहा, शरीर में गर्मी बढ़ रही है, तो मित्रों ऐसी किसी भी समस्या के लिए एलोवेरा का जेल, एलोवेरा का रस बहुत अच्छा काम करता है। जेल मतलब मैं जेल और रस एक ही बात यहाँ पकड़ रही हूँ, आप इसको अलग ना लें, क्योंकि मैं जेल को ही चेहरे पे भी लगा लेती हूँ, जेल को मैं उसी को मैं पी लेती हूँ, उसी को मैं सब्जी में डाल लेती हूँ, मैं उसी को सब तरीके से प्रयोग करती हूँ। एक बात बताना रह गया था जहां बालों के विषय में बताया मित्रों, बाल झड़ने में जो एक कारण कई बार डैंड्रफ होता है ना, डैंड्रफ यानी कि बालों में सूखापन हो जाता है, उसमें भी ये डैंड्रफ को भी साफ करता है। बस आप उसमें डैंड्रफ में क्या करिए, थोड़ा नींबू शहद इसमें और मिला लीजिए तो डैंड्रफ यूं चुटकियों में जाता है। वैसे नींबू शहद से भी डैंड्रफ ठीक होता है, पर ये लगाएंगे तो आपका झड़ना भी बहुत जल्दी बंद होता है और बहुत अच्छा काम करता है। अब मित्रों मैं एक आपको एक औषधीय प्रयोग ऐसा बता रही हूँ जो आपके संपूर्ण बॉडी के लिए टॉनिक का काम करता है, और यदि आप ये बनाते हैं तो बहुत अच्छी औषधि है, आप इसे घर में बना सकते हैं। एक औषधि हमने पहले ही बना दी, बता दी, जो हमने कहा ना कि एलोवेरा दो भाग और उसमें एक भाग आपको मिलाना है शहद, वो भी बहुत अच्छी औषधि है। आप उसको प्रयोग करेंगे तो उससे भी आपकी नपुंसकता ठीक होती है और साथ ही आपका वीर्य मजबूत बनता है, आपके चेहरे पे ओज तेज भी बढ़ता है। अब ये अब जो हम औषधि बताने जा रहे हैं मित्रों, ये आप लंबा प्रयोग कर सकते हैं। ये वात और कफ के रोगों के लिए बहुत अच्छा है। जैसा कि हमने शुरुआत में ही बताया, ये उष्ण होता है, इसलिए पित्त के रोगों में ये इतना लाभकारी नहीं है, पर आप बाहरी प्रयोग कर सकते हैं। आंतरिक पेट साफ करने के लिए अच्छा काम करेगा, पर अति प्रयोग आपको हानिकारक हो सकता है जिनको पित्त है, और पित्त वालों के लिए औषधि भी काम की नहीं है। तो मैं पहले ही बता दूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो। तो मित्रों ये औषधि बनानी कैसे है, एक किलो आपको लेना है ग्वारपठा, उसको आपको क्या करना है, जो साइड है ना उसको काट दीजिए, दोनों साइड आप काट दीजिए। उसके बाद इसके छोटे छोटे टुकड़े आराम से, छोटे छोटे पीस बड़े आराम से कट जाता है, आप उसको काट लीजिए। और ये एक किलो एलोवेरा का आप टुकड़े लेंगे, उसमें आप करीब सौ ग्राम नमक डालेंगे और चीनी मिट्टी का बर्तन लेंगे आप, या कांच का भी ले सकते हैं, ट्रांसपेरेंट हो चलेगा। चीनी मिट्टी का लेंगे अच्छा, पर चीनी मिट्टी के बर्तन में दरार नहीं होना चाहिए, दरार वाला है तो वो आपके लिए विष तुल्य हो जाता है, इसलिए दरार वाले बर्तन इस्तेमाल नहीं करने हैं। तो एक चीनी मिट्टी का बर्तन ले लीजिए, उसमें आपको क्या करना है, दोनों को डाल दीजिए और उसके बाद उसके मुंह को कपड़े से बंद करके बांध के उसको धूप में रखना है। ये गर्मी में प्रयोग तैयार कर लिया जाता है, गर्मी में बहुत अच्छे से तैयार हो जाता है। तो इसको आप तैयार करिए। अब आपने क्या करना है, तीन दिन इसको धूप में रखना है, ध्यान रखिए। एलोवेरा और नमक डाल के तीन दिन इसको धूप में रख दीजिए, उसको दिन में दो बार चला दीजिए। उसके बाद रात को छाया में उठा लीजिए, रात सुबह वापस रख दीजिए, जैसे हम लोग मुरब्बा बनाते हैं वैसे आपको रखना है इसको। और उसके बाद आपको क्या करना है, तीन दिन बाद इसमें एक चीज और करनी है कि इसमें हल्दी, धनिया, काला जीरा और सफेद जीरा और सौंठ, ये पांचों चीजें बीस बीस ग्राम की मात्रा में लेनी है। इनकी पांचों चीज मिला के सौ ग्राम हो जाएंगी आपके। ध्यान से सुन लीजिए ताकि आप मिस्टेक ना करें, नहीं तो आप पांचों चीज मिला के बीस ग्राम करेंगे तो कोई मतलब नहीं है। तो पांचों चीजें बीस बीस ग्राम है तो ये सौ ग्राम पांचों चीजें हो जाएंगी, स्पष्ट हो गया होगा। उसके बाद आपको क्या करना और क्या लेना है, काली मिर्च, हींग, पीपल, लौंग, दालचीनी, ये और ये सुहागा और साथ ही बड़ी इलायची, इन सबके चूर्ण लेने हैं, यानी कि इनको सबको पीस लेना है और ये छह ग्राम की मात्रा में आपको लेना है। और मित्रों ये जो चीजें आपको कहीं ना मिले, पंसारी की दुकान पे आपको ये सारी चीजें मिल जानी है, जो औषधि अकरकरा वगैरह सब आपको पंसारी की दुकान पे मिल जाएगा। उसके साथ आपको और इसमें क्या डालना है, अजवाइन, राई और अकरकरा। अकरकरा अब आ रहा है, अकरकरा, और ये जो है ये साठ साठ ग्राम की मात्रा में डालना है। तो मित्रों आशा आपको स्पष्ट हो गया होगा। जो शुरुआत में पांच चीजें बताई वो बीस बीस ग्राम की मात्रा में डालना है, जिसमें हमने हल्दी, धनिया, काला जीरा, सफेद जीरा और सौंठ बताया, वो बीस बीस ग्राम डालना है। उसके बाद दूसरा हमने बताया आपको काली मिर्च, हींग, पीपल, लौंग, दालचीनी, सुहागा और बड़ी इलायची, ये छह छह ग्राम डालना है। सारी चीजें छह छह ग्राम होंगी। और उसके बाद अजवाइन, राई और अकरकरा ये एक साठ ग्राम होगा, यानी कि ये तीनों मिला के एक सौ अस्सी ग्राम बनेंगे। तो मित्रों ये सारी चीजें आपको तीन दिन बाद उसको डाल देनी है। उसके बाद उसको थोड़ा चलाते रहिए दो तीन दिन। उसके बाद इसको आप जैसा सेवन कर सकते हैं, यानी कि जैसी आपकी पाचन शक्ति है उस अनुसार दस से बीस ग्राम, जो पांच छह ग्राम भी, भी ये काम कर सकता है। तो ये आप सुबह शाम सेवन कर सकते हैं, सब्जी के साथ भी, खाने के साथ भी खा सकते हैं, अचार के रूप में भी खा सकते हैं, इसको आप जैसे चाहे सेवन कर सकते हैं। ये आपके लिए बहुत अच्छी औषधि का काम करेगा। जिनको वात और कफ के रोग हैं उनके लिए ये औषधि विशेष है। पित्त वालों को ये बिल्कुल प्रयोग नहीं करनी है। जैसा कि हमने शुरुआत में बताया ये उष्ण होता है और मित्रों ये दो तरीके से आपको नुकसान कर जाता है। जो करता है नुकसान मैं वो आपको बता दूं। जैसा कि मैंने कहा ये इसमें जो पीला पदार्थ निकलता है ये आपको पता होगा। आप इसको काटेंगे, एक घंटा ऐसे रख दीजिए तो पीला पदार्थ टपक के अपने आप निकल जाता है। उसके बाद आप इसको प्रयोग करेंगे तो ये आपके लिए नॉर्मली हानिकारक नहीं बनता है, ये आपको लाभ ही देता है। लेकिन जैसा कि हमने आपको बताया कि इसकी प्रकृति उष्ण होती है, जो गर्म होता है, इसलिए यदि कोई गर्भवती स्त्री इसको सेवन करती है तो कभी कभी गर्भाशय में संकोचन आता है, उसमें कुछ चीजें प्रक्रियाएं ऐसी होती हैं जिससे कभी कभी गर्भपात होने की स्थिति बन जाती है। इसलिए कभी भी एलोवेरा गर्भवती स्त्री को सेवन नहीं करना चाहिए, उनके लिए टोटली वर्जित माना जाता है। यदि खाना ही भी है तो मुश्किल से पांच ग्राम की मात्रा में लीजिए, उससे ज्यादा बिल्कुल प्रयोग मत करिए, आपके लिए हानिकारक हो सकता है। उसके अलावा मित्रों इसमें क्या होता है कि जैसा कि मैंने कहा गर्मी बढ़ाता है, तो गर्मी के कारण त्वचा रोग हो जाते हैं। जी हाँ, वैसे त्वचा रोग का शमन भी करता है यदि आप इसका सेवन करते हैं, ये लगाते हैं। मैंने वो बीच में बताना रह गया, त्वचा रोग याद आए तो उसमें भी याद आ गया कि त्वचा रोग यदि हो, आपको त्वचा में रोग हो जाते हैं, यदि आपने इसका सेवन ही नहीं किया उसके अलावा त्वचा रोग हो गई है तो आपको सोराइसिस हो, लिकोडर्मा हो, सफेद दाग हो या उपदंश जैसी कोई समस्या हो, कोई भी ऐसी समस्या हो, उसमें आप एलोवेरा ऊपर से लगाते हैं और उसका दस से बीस ग्राम की मात्रा में सेवन करते हैं तो पेट साफ हो जाएगा, तो आपके शरीर की गर्मी निकल जाती है। लेकिन यदि आपने ज्यादा सेवन कर लिया है और ज्यादा पेट साफ हो गया, ज्यादा आपने सेवन कर लिया, तो उसके बाद इसी से आपके शरीर में गर्मी बढ़ जाती है। जैसे गिलोय से भी मैंने बताया था, जब गिलोय का वीडियो बना था उसमें भी यही बात मैंने आपको बताई थी कि आप यदि सही मात्रा में सेवन करते हैं तो आपके दोषों को बैलेंस रखता है, पर अति सेवन से उसी से वही हानिकारक हो जाता है। तो यदि आपने बिल्कुल सेवन नहीं किया तो उसमें आपको समस्या है तो आप इसका प्रयोग करेंगे, आपको इन चर्म रोगों में आराम मिलेगा। लेकिन यदि आपने अति सेवन कर लिया है तो चर्म रोग बढ़ भी जाते हैं। इसलिए प्रमाण में सही तरीके से सेवन करें ताकि सही लाभ मिले। और मित्रों, इससे कई बार जैसा कि मैंने कहा दस्त करने वाली होती है, विरेचन होती है, तो कई बार ज्यादा दस्त हो जाने से बॉडी का पानी निकल जाता है तो डिहाइड्रेशन हो जाता है और चक्कर वगैरह आने की समस्या हो जाती है और बी पी कई बार इससे लो हो जाता है। तो यदि आपका हाई बी पी आप लेंगे तो चलेगा, लेकिन लो बी पी है और आपने उसके साथ ही ले लिया है तो आपके लिए बहुत बड़ी समस्या हो सकती है। विशेषकर जिनको आई बी एस की प्रॉब्लम होती है ना, आई बी एस जिनको मंदाग्नि भी होती है, ऐसी चीजें होती है, तो उस समय ये चीजें नहीं सेवन करनी चाहिए, इससे आपको समस्या बढ़ जाएगी। तो मित्रों, आशा है आपको सावधानियां समझ में आई होंगी। और कितनी मात्रा में प्रयोग करना वो मैंने मोस्टली आपको बताया, दस से बीस ग्राम सुबह शाम आप ले सकते हैं, पर निर्भर करता है आपकी स्थिति कैसी हो। सकता है आप दो टाइम में मिला के दस ग्राम ले पाए, आपको इतने ज्यादा इससे लूज मोशन हो जाए तो दस ग्राम दिन भर में लीजिए। पर यदि आपका पेट उसको हजम कर रहा है तो आप उसको सुबह शाम बीस बीस ग्राम तक की मात्रा में सेवन कर सकते हैं, पर उससे ज्यादा आप बिल्कुल भी सेवन ना करें। उससे ज्यादा यदि आप सेवन करते हैं तो यह आपके लिए बहुत ज्यादा हानिकारक हो सकता है। इसलिए मित्रों, सीमा में कोई भी चीज प्रयोग करिए, आपको अच्छा है। और बॉडी में तो मैंने कहा ना, जलन हो, चुभन हो, पूरे बॉडी में आप लगा दीजिए, आपको बहुत अच्छा आराम लगेगा। पर हाँ, यदि आपको सूखापन रूखापन ज्यादा आ रहा है तो इसमें थोड़ा सा तेल मिला लीजिए, जैसा मैंने पहले बता दिया, जहां आपको स्किन के बारे में बताया था। तो आशा ये चीजें आपको अच्छी लगेंगी, प्रयोग आपको पसंद आए होंगे, करके देखिए, पता चलेगा। और हाँ, तेल के इसका घी कैसे बनाना है, तेल कैसे बनाना है, वो मैं अलग वीडियो में आपको बताऊंगी। और साथ ही इसका हल्दी के साथ कैसे आप प्रयोग करके वो जो मैंने बताया था ना घुटने पे बांधने वाला, वो भी मैं आपको बता दूंगी उसी वीडियो में। और हाँ, बाकी अभी सीजन नहीं है अचार बनाने की, तो अचार बनाने का सीजन आएगा तब मैं आपको वो भी, यदि आप कहेंगे तो मैं वो भी बना के दिखा दूंगी। पर हाँ, उसमें मैं लाइव वीडियो, लगातार वीडियो नहीं बना सकती हूँ क्योंकि वो उसमें चार पांच दिन लग जाते हैं, तो हाँ, पर करके दिखा सकती हूँ। तो आशा है वीडियो आपको पसंद आएगा। कैसा लगा अवश्य बताइएगा। डिस्क्रिप्शन के में स्वास्थ्य नियम का पालन करिए ताकि आपके सभी रोगों को समाधान करने में आपको सहायता मिले और नंबर भी मिल जाएगा यदि आपको हमसे कांटेक्ट करना है तो। बाकी संपर्क सूत्र भी हमने दे रखे हैं। धन्यवाद। वंदे मातरम।